द्रिस्टी PCS के स्टेट इस्कीम प्रोग्राम में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे राजिस्थान की दो योजनाओं के बारे में पहली है विशेश योग गिजन सम्मान पेंशन योजना और दूसरी है सविता बेन अंबेटकर अंतर जाती विवाह योजना चलिए पहले बात करते हैं विशेश योगी जन सम्मान पेंशन योजना की इसके परिछे की बात करें तो योजना के तहर्ट विकलागता से ग्रस्त व्यख्तियों को पेंशन दी जाती है इस योजना के तहट निमलिखितला प्रदान किये जाते हैं योजना के तहट 55 वर्ष से कम आयू की महिला एवं 58 वर्ष से कम आयू के पुरुष को 750 रुपे प्रतिमाह दिये जाते हैं 55 वर्ष व अधिक आयू की महिला एवं 58 वर्ष व अधिक आयू के पुरुष किन्तु 75 वर्ष से कम आयू के लाभारती को 1,000 रुपए प्रतिमाह दिये जाते हैं 75 वर्ष से अधिक आयू के पैंशनर को 1250 रुपए प्रतिमाह दिये जाते हैं जबकी किसी भ्यायुवर के कुछ रोगी को पंद्रा सो रुपए प्रतिमाह दिये जाते हैं। इस स्कीम के लिए पात्रता की बात करें तो लाबार्थी की समस्त श्रोतु से वार्शिकाए 60,000 रुपए से अधिक न हो। राजस्थान का मूल वासी हो तथा राज में निवास कर रहा हो। चलिए नजर डालते हैं दूसरी योजना के बारे में जिसका नाम है सविता बेन अमबेटकर अंतर जाती विवाह योजना। योजना के परिचे की बात करें तो इस योजना का मकसद सवर्ण हिंदू तथा अंसुचित जाती के बीच अंतर जाती विवाह को प्रुसाहन देना है। योजना है तू सामजिक न्याय एवं अधिकारता विभाग नूडल विभाग है। इसके लाव की बात करें तो इस योजना के तहट अंसुचित जाती के युवक या युवतियों द्वारा सवर्ण हिंदू जाती के युवति या युवक से विवाह करने पर युगल को प्रति विवाहित युगल पांच लाग रुपे प्रुसाहन राशी दी जाती है।